दोस्तों, लगभग हर साल 99% बच्चे Prelims में फेल हो जाते हैं। अब इसके पीछे कुछ तो कारण होंगे ना। अब इन कारणों को अगर आप अवॉइड कर पाएंगे तो कहीं ना कहीं आप अपनी सक्सेस को रजिस्टर कर सकते हैं आने वाले Prelims में। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हम कैसे आने वाले Prelims के लिए खुद को तैयार कर सकते हैं। अब इसके लिए मैं आपको एक उदाहरण देता हूं कि जैसे आप एक स्पोर्ट्स पर्सन को देखते हैं, फॉर एग्जाम्पल सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, मेसी या रोनाल्डो, इन सभी में एक बात कॉमन है, ये अपने मैचेस से पहले बहुत सारे प्रैक्टिस में पसीना बहाते हैं। अब हम जो स्टूडेंट्स हैं यहां पर एक ही गलती करते हैं कि हम एग्जाम से पहले प्रैक्टिस नहीं करते हैं। अब आपकी इन्हीं कमियों को दूर करने के लिए हम दो मॉड्यूल्स लेके आए हैं। एक है आईएमडीपी, जहां पर आप डेली बेसिस पे अपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं, चाहे वो मेंस के क्वेश्चन हो या Prelims के। उसके अलावा एक हमारी प्रयास सीरीज है जहां पे आप चार चीजों को मेंटेन कर सकते हैं। पहली है कंसिस्टेंसी, दूसरी है आपकी सेल्फ बिलीफ और तीसरी प्रैक्टिस और चौथी है डेडिकेटेड मेंटरशिप। दोस्तों, एक कहावत है, करत करत अभ्यास जड़मत होए सुजान, रस्सी के आज जात से पत्थर पड़े निशान। मतलब जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतने ही आप परफेक्ट होते जाएंगे आने वाले अपने Prelims और मेंस के लिए। और इसके लिए ये दोनों ही सीरीज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है। अब इन कोर्सेज से रिलेटेड आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप d p p dot onlyias dot in पे लॉग इन कर सकते हैं या आप कॉल कर सकते हैं नीचे दिए इस नंबर पे। उसके अलावा आप हमें मेल भी कर सकते हैं info at the rate only I S dot com पे। आइए अब जानते हैं उन कारणों को जिनकी वजह से कोई भी स्टूडेंट फेल होता है Prelims की स्टेज में। आइए जानते हैं उन कारणों को जिसकी वजह से ऑलमोस्ट 99% बच्चे फेल होते हैं Prelims एग्जाम में। देखिए दोस्तों, आप पढ़ते तो बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन इन चीजों में क्या आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी है? क्योंकि यूपीएससी आमूमन आपसे अप्लाइड कॉन्सेप्ट पूछती है, जहां पे आपको एक कॉन्सेप्ट के बेसिस पे कुछ अप्लाइड स्टेटमेंट दी जाती है और आपको उनमें से सही जवाब को चुनना होता है। आमूमन इन अप्लाइड कॉन्सेप्ट्स में बच्चे गलती कर जाते हैं और जिसकी वजह से उन्हें नेगेटिव मार्क्स मिलते हैं। इसी वजह से जब भी आप Prelims की तैयारी करें तो आपके दिमाग में हर एक कॉन्सेप्ट के लिए क्लैरिटी होनी चाहिए। अब ये क्लैरिटी कैसे आएगी? इसके लिए आपको दो स्टेप करने हैं। पहला, आप एक कॉन्सेप्ट को पढ़ें और फिर उससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन हो सके उतने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें।
दूसरा कारण है इग्नोरेंस ऑफ एनसीईआरटी बुक्स। इसके लिए मैं आपको उदाहरण देना चाहूंगा। मान लीजिए मैंने एक बुर्ज खलीफा जैसी ऊंची मीनार बनानी है। अब इसके लिए अगर मेरा फाउंडेशन ही वीक हो तो क्या ये मीनार खड़ी हो सकती है? बिल्कुल भी नहीं। तो ये एनसीईआरटी बुक्स आपकी फाउंडेशन का काम करती हैं, जहां से आप हर एक चीज का बेसिक कॉन्सेप्ट समझ सकते हैं। अब अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स में क्लैरिटी है तो आपको एडवांस कॉन्सेप्ट समझने में भी कोई परेशानी नहीं आएगी। तीसरा मेजर रीजन है लैक ऑफ रिवीजन। अब क्योंकि आपका सिलेबस इतना वास्ट है तो इस सिलेबस को खत्म करते करते आपके पास रिवीजन का टाइम बहुत कम रह जाता है। लेकिन अगर आप एक परफेक्ट शेड्यूल को फॉलो करें या एक परफेक्ट टाइमलाइन को फॉलो करें या किसी मॉक टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करें तो इससे आप एक टाइम बाउंड मैनर में अपनी रिवीजन को कंप्लीट कर सकते हैं, जिससे ना केवल आप अपने सिलेबस को मल्टीपल टाइम रिवाइज कर पाएंगे बल्कि उसे और अच्छे से समझ पाएंगे। उसके अलावा सबसे मेजर चीज है lack of proper planning and guidance. देखिए, आप प्लान तो बहुत कुछ करते हैं कि आज मैं पॉलिटी के दो चैप्टर कंप्लीट करूंगा या चार चैप्टर कंप्लीट करूंगा, लेकिन उसकी इंप्लीमेंटेशन में कहीं ना कहीं कमी रह जाती है। उदाहरण के तौर पे हम अक्सर कहते हैं कि गवर्नमेंट पॉलिसीज तो बहुत बनाती है, बट कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन में बहुत ज्यादा लूप होल रह जाते हैं, तो जिसकी वजह से वो पॉलिसी फेल हो जाती है। अब यही कारण है जिसकी वजह से कई बच्चे Prelims में फेल होते हैं, क्योंकि वो प्लानिंग तो बहुत अच्छे से करते हैं बट उसकी इंप्लीमेंटेशन में कहीं ना कहीं कमी रह जाती है। अब जब भी आप ऐसा महसूस करते हैं कि आपकी प्लानिंग में कुछ ना कुछ कमी है, तो वहां पे आपको जरूरत होती है गाइडेंस की, यानी एक ऐसे मेंटोर की जो आपकी इस परेशानी को दूर कर सके और आपको सही दिशा दिखा सके। उसके अलावा जो मॉक टेस्ट हैं, अब ये एक इंपॉर्टेंट पिलर है आपकी प्रिपरेशन का। अब जब तक आप मॉक टेस्ट नहीं लगाएंगे तब तक आपको अपनी कमियां नहीं पता लगेंगी। अब जब तक आपको अपनी कमियां नहीं पता लगेंगी तो आप उनमें सुधार कैसे ला सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट इन Prelims एग्जाम में फेल होते हैं उनमें से मैक्सिमम स्टूडेंट ने एक टाइम बाउंड मैनर में टेस्ट सीरीज को अटेम्प्ट नहीं किया होता है। देखा यह गया है कि आमूमन बच्चे जो टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट भी करते हैं तो उनमें टाइम बाउंड मैनर में अपने सिलेबस को कंप्लीट करने की क्षमता नहीं होती है, जिसकी वजह से वो ढंग से इन टेस्ट को अटेम्प्ट नहीं करते हैं और यही कारण बनता है उनके Prelims में फेलियर का। उसके अलावा या तो स्टूडेंट्स नोट्स बनाते ही नहीं है, बुक्स पे मार्क करते हैं, या नोट्स बनाते भी हैं तो इतने भारी भरकम बना लेते हैं जिन्हें उनके लिए खुद रिवाइज करना मुश्किल हो जाता है।
देखिए, नोट्स का मतलब ही क्या होता है? नोट्स का मतलब होता है कि आपने एक टॉपिक की समरी लिखनी है। मतलब अगर एक टॉपिक पे आपको हजार वर्ड दिए गए हैं तो उन हजार वर्ड्स को आप 250 वर्ड्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं, इसी को कहा जाता है नोट्स। उदाहरण के तौर पे मान लीजिए आप बिपिन चंद्रा बुक पढ़ते हैं, इस बुक में लगभग 333 पेज हैं। अब जब आप इसके नोट्स बनाते हैं तो आमूमन ये देखा गया है कि आप 150 से 200 पेज के इसके नोट्स बना देते हैं। अब कहीं ना कहीं इन नोट्स को रिवाइज कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, जिसकी वजह से आप प्रॉपरली अपने सिलेबस को रिवाइज नहीं कर पाते हैं। अब यहां पे मेरा मानना यह है कि आपके जो नोट्स होते हैं वो बहुत ही क्रिस्प होने चाहिए, मतलब टू दी पॉइंट. जो चीजें आपके दिमाग में हैं या आप इजीली याद कर सकते हैं उनको नोट्स में मेंशन कम से कम कीजिए। उसके अलावा जिन पॉइंट्स पे आपको डाउट है उनको ज्यादा से ज्यादा मेंशन कीजिए आप अपने नोट्स में, ताकि जब आप रिवाइज कर रहे हो तो आप जल्द से जल्द उन चीजों पे आए जिनमें आपको डाउट रहता है या संशय रहता है। अब बात की जाए नोट्स मेकिंग कैसे करते हैं, तो इसके ऊपर तो ऑल टुगेदर एक अलग से वीडियो बन सकता है। अब यहां पे हमारा आईडीएमपी प्रोग्राम आपकी कैसे मदद कर सकता है, आइए इसे समझते हैं। देखिए, मैं आपको कह रहा था कि आपको फोकस करना चाहिए प्रैक्टिस पे और रिवीजन पे। अब यहां पे आपको लगभग साढ़े सात हजार एमसीक्यूज मिलते हैं, जिससे आप बहुत सारी प्रैक्टिस कर पाएंगे। और अगर आप इन्हें एक टाइम बाउंड मैनर में कवर करेंगे, जैसा कि हम आपको बताते हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी Prelims क्लियर करने की प्रोबेबिलिटी और ज्यादा बढ़ जाती है। इसके अलावा आपको यहां पे मेंस के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने का भी मौका मिलता है, जिससे आप अपने मेंस के मार्क्स को भी इंप्रूव कर सकते हैं। उसके अलावा जैसा कि मैंने आपको कहा कि एनसीईआरटी आपकी बेसिक फाउंडेशन का काम करती है, तो यहां पे ना केवल आपको एनसीईआरटी की वीडियोस मिल रही हैं, बल्कि इन वीडियो से आप जो कुछ भी समझेंगे उसकी प्रैक्टिस के लिए आपको एनसीईआरटी के टेस्ट भी मिलते हैं, जिससे आप और पुख्ता कर सकते हैं अपनी तैयारी को। उसके अलावा इस प्रयास सीरीज में ना केवल हम बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, बल्कि हम एक हैबिट डेवलप करने की कोशिश करेंगे जिससे आपके अंदर कंसिस्टेंसी आए और आप अपने गोल के और करीब पहुंच सकें। और आपकी परेशानियों को दूर करने के लिए यहां पे एक डेडिकेटेड टीम होगी मेंटर्स की, जो कि आपकी हर तरह की परेशानी को दूर करेगी। आइए समझते हैं कि क्यों एक मेंटर का होना आपके लिए बहुत जरूरी है। इसके लिए मैथोलॉजिकल एग्जाम्पल है अर्जुन का। अगर गुरु द्रोण ना होते तो क्या अर्जुन अर्जुन बन पाते?
अब अगर आचरेकर सर ना होते तो क्या सचिन तेंदुलकर आज उन बुलंदियों को छू पाते? तो इसीलिए डेडिकेटेड मेंटरशिप आपके लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकती है, चाहे वो स्ट्रेस हो, एंजाइटी हो या, या कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो। इन सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने में ये टीम आपकी मदद करेगी। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।